नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बौद्ध पूर्णिमा अर्थात बैशाख पूर्णिमा के महत्व के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, इसके जब महत्व जानोगे ना तो दोस्तों कल से भी आप जो हैं बौद्ध पूर्णिमा की गुणगान करना शुरू कर दोगे। दोस्तों, हिंदू धर्म में 12 महीने में 12 पूर्णिमा तिथि पड़ती हैं और अलग-अलग पूर्णिमा तिथि का अपना अलग-अलग महत्व होता है। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने 16 कलाओं से परिपूर्ण रहता है और दोस्तों इस दिन किया गया तीर्थ स्थान, तीर्थ स्नान, दान कभी खत्म न होने वाला हो जाता है और अक्षत पुण्य देती हैं। और पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे आसान दिन होता है। पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में धन लेकर के आती हैं, इसलिए पूर्णिमा के दिन हमें अपने घर के पट को बंद नहीं करना चाहिए। दोस्तों, बैशाख पूर्णिमा 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को हम सब मनाएंगे और पूर्णिमा के दिन ही चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहे हैं। दोस्तों, पंचांग के अनुसार बैशाख पूर्णिमा तिथि का जो शुरुआत हो जाएगा 4 मई 2023 ग्यारह बजकर के चौवालीस मिनट में और ये अगले दिन 5 मई 2023 रात ग्यारह बजकर के तीन मिनट तक रहेंगे। तो बैशाख मास की जो पूर्णिमा है ये इतना ज्यादा क्यों खास है? क्योंकि दोस्तों इसे बौद्ध पूर्णिमा भी बोला जाता है, क्योंकि इस दिन महात्मा बौद्ध का जन्म हुआ था। तो एक इसके मैं एक प्राचीन कथा बता दूं जो कि भगवान श्री कृष्ण ने माता यशोदा को बताए थे। ऐसा भी माना जाता है इस कथा को श्रवण मात्र से व्यक्ति के सारे जीवन के कष्ट मिट जाते हैं। इस कथा को सुनने मात्र से आपके गरीबी, कंगाली, कष्ट एवं घर में अगर अलक्ष्मी है वह भी दूर भाग जाते हैं। और इस कथा के श्रवण मात्र से गोदान के बराबर पुण्य की प्राप्ति होता है। तो दोस्तों, द्वापर युग में एक बार यशोदा मैया ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे कृष्णा, तुम तो सारे जगत के उत्पादन करता हो, पालनहार करता हो, आप ऐसा व्रत के बारे में हमें बताएं जिसको करने से मृत्यु लोक में स्त्रियों को विधवा होने का भय ना हो और वह, और वह व्रत सभी मनुष्य की सभी प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करने वाले हो। दोस्तों, इस कथा को आपको ध्यान से सुनना है। इस कथा को सुनने मात्र से आपकी गरीबी मिटेंगे और जो माता बहनें इस कथा को सुनेंगे उनके पति दीर्घायु हो जाएंगे, साथ ही साथ वो कभी विधवा नहीं होगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण को दिल से मानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जरूर लिखना। जो भक्त जय श्री कृष्ण लिखेंगे मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि ऐसे भक्त के घर को आप जो हैं सुदामा की तरह धन दौलत से परिपूर्ण कर देना। भगवान श्री कृष्ण माता यशोदा को कहते हैं और माता यशोदा भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करें, श्री कृष्ण जी उन्हें ऐसा व्रत के विस्तार के बारे में बताते हैं जो कि सौभाग्य की शीघ्र प्राप्ति कराती हैं और स्त्रियों को बत्तीस पूर्णिमा के व्रत के महत्व के बारे में बताते हैं। मैं आप लोगों को बैशाख पूर्णिमा के महत्व के बारे में बताऊंगा। यह व्रत अचल सौभाग्य देने वाले हैं, भगवान शिव के प्रति मनुष्य मात्र की भक्ति को बढ़ाने वाली कही गई हैं। यशोदा जी कहने लगे कि इस व्रत को मृत्यु लोक में किसने किया था? भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि इस भूमंडल पर अनेक प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कार्तिका नामक की एक नगरी थी। वहां चंद्रहास नाम का राजा राज्य करता था। उसी नगर में धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण था और उसकी स्त्री बहुत सुंदर थी जिसका नाम रूपवती था। दोनों ही उस नगरी में बड़े प्रेम से रहते थे। उनके घर में धन्य धन आदि की कोई कमी नहीं थी, परंतु उनको बहुत बड़ा दुख इस बात की थी कि उनका कोई संतान नहीं था। भगवान श्री कृष्ण ये कथा माता यशोदा को बता रही हैं। आपको भी इस कथा को ध्यान से श्रवण करना, ध्यान से सुनना है। एक समय एक बड़ा योगी उस नगरी में आया। वह योगी उस ब्राह्मण के घर को छोड़ करके, अर्थात जो धनेश्वर नाम के ब्राह्मण हैं उनके घर को छोड़ करके अन्य सभी के घरों में भिक्षा लेकर के भोजन किया करता था। वह रूपवती से कभी भिक्षा नहीं लेता था। एक दिन वह योगी रूपवती से भिक्षा न लेकर किसी अन्य घर से भिक्षा लेकर गंगा किनारे जाकर के प्रेम पूर्वक भोजन पका कर, भोजन पका करके खा रहा था। तभी धनेश्वर ने योगी को ऐसा करते हुए देखा। अपने भिक्षा के अनादर से दुखी होकर के धनेश्वर योगी से कहता है कि वह सभी के घरों में भिक्षा तो ले रहे हैं भगवान, लेकिन वह उसके घर में भिक्षा कभी नहीं ले रहे हैं। इसका क्या कारण है? योगी ने कहा कि निसंतान के घर के भी भीख पतितों के अन्न के समान होती हैं और जो पतितों का अन्न खाता है वह भी पतित हो जाता है, क्योंकि वह निसंतान है, इसलिए पतित हो जाने के भय से वह उनके घर में भिक्षा नहीं ले रहे। कौन भिक्षा नहीं ले रहे? योगी जी। धनेश्वर यह बात सुनकर के बहुत दुखी हुआ और हाथ जोड़ करके योगी के पैर में गिर गया और कहने लगा कि यदि ऐसा है तो वह उसे पुत्र प्राप्ति का उपाय बताएं। वह सब कुछ जानने वाले हैं, वह उस पर अवश्य कृपा करेंगे। धन की उसके घर में कोई कमी नहीं है, लेकिन कोई संतान न होने के कारण वह बहुत दुखी रहता है। वह उसके इस दुख का हरण करे। इस प्रकार से जो योगी से प्रार्थना कर रहे हैं, ये सुनकर योगी कहने लगे कि उन्हें चंडी की आराधना करनी चाहिए। घर आकर उसने अपनी स्त्री से पूरी बात कहा।
और स्वयं वन में चला गया। वहां उसने चंडी की उपासना करना शुरू कर दी और उपासना भी किया। चंडी ने सोलहवें दिन उसको स्वप्न में दर्शन दिया और कहा कि उसके यहाँ पुत्र होगा, परंतु वह सोलह वर्ष की आयु में ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। यदि वह दोनों स्त्री पुरुष बत्तीस पूर्णिमा का व्रत विधि पूर्वक करेंगे तो वह दीर्घायु हो जाएगा। जितने उनकी समर्थ हैं आटे के दिए बना करके भगवान शिव जी की पूजा करना, परंतु पूर्णिमा की व्रत बत्तीस होने चाहिए। प्रातःकाल होने पर इस स्थान के समीप एक आम का वृक्ष दिखाई देगा। उस वृक्ष पर चढ़कर फल तोड़कर शीघ्र उसे अपने घर चले जाना और अपनी स्त्री को सारा वृत्तांत बताना। ऋतु स्नान करने के बाद वे स्वच्छ होकर श्री शंकर भगवान का ध्यान करके उस फल को खा ले। तब शंकर भगवान की कृपा से वह गर्भवती हो जाएगी। जब वह ब्राह्मण प्रातःकाल उठा तो उसे एक स्थान के पास आम का वृक्ष देखा, जिस जिस पर बहुत सारे आम का फल लगा हुआ था। उस ब्राह्मण ने आम के वृक्ष पर चढ़कर फल तो तोड़ने का प्रयास किया, परंतु वृक्ष पर कई बार कोशिश करने पर भी वह चढ़ नहीं पाया। तब उस ब्राह्मण को बहुत चिंता हुआ और वह विघ्न विनाशक भगवान श्री कृष्ण, भगवान गणेश जी की वंदना करने लगा। भगवान गणेश जी की वंदना करते ही भगवान गणेश जी उस पर अपने कृपा बरसाएं और उन्हें शक्ति दिया। और इस प्रकार भगवान गणेश जी की प्रार्थना करने पर धनेश्वर को शक्ति प्राप्त हुआ। वह वह सुंदर आम के वृक्ष पर चढ़ गया और फल भी तोड़ लिया। धनेश्वर ब्राह्मण जल्दी से घर जाकर के अपनी स्त्री को वह फल दे दिया और उसकी स्त्री ने अपने पति के कहे अनुसार उस फल को खा लिया और वह गर्भवती हो गई। देवी जी के असीम कृपा से एक अत्यंत सुंदर पुत्र उत्पन्न हुआ, जिसका नाम उन्होंने देवीदास रखा। बालक शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति अपने पिता के घर में बड़ा होने लगा। भगवान की कृपा से वह बालक बहुत ही सुंदर, सुशील, विद्या में पढ़ने में बहुत ही निपुण हो गया। दुर्गा जी की आज्ञा अनुसार उसकी माता ने बत्तीस पूर्णिमा मासी का व्रत रखा और ये आरंभ भी कर दिया। पूर्णिमा व्रत रखने का आरंभ कर दिया, जिससे उसका पुत्र बड़ी आयु वाला हो जाए। सोलवा वर्ष लगते ही देवीदास के माता पिता को बहुत चिंता हो गई कि कहीं उनके पुत्र की इस वर्ष मृत्यु ना हो जाए। उन्होंने अपने मन में विचार किया कि यदि यह दुर्घटना उनके सामने में हो गई तो वह कैसे सहन करेंगे। इसलिए उन्होंने देवीदास के मामा को बुलाया और कहा कि उनकी एक बहुत बड़ी इच्छा है, देवीदास एक वर्ष तक काशी में जाकर के विद्या अध्ययन करे और उसको अकेला भी नहीं छोड़ना, इसलिए वह साथ चले जाएं और एक वर्ष के बाद उसे वापस ले आना। इस प्रकार से देवीदास के जो माता पिता देवीदास को उनके मामा यहाँ भेज रहे हैं, उनके मामा के साथ में काशी भेज रहे हैं। तब सारा प्रबंध करके उनके माता पिता ने देवीदास को एक घोड़े पर बैठा करके उसके मामा के साथ ही भेज दिया। परंतु यह बात उन्होंने मामा या किसी और को नहीं बताई कि 16 वर्ष के बाद उनके पुत्र मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। धनेश्वर ने अपने पत्नी के साथ माता भगवती के सामने मंगल कामना करने लगे और दीर्घायु के लिए भगवती की आराधना और पूर्णमासी का व्रत करना आरंभ कर दिया। इस प्रकार बराबर 32 पूर्णिमा के व्रत को उन्होंने पूरा किया। कुछ समय बाद एक दिन वह दोनों मामा और भांजा रात बिताने के लिए एक गांव में ठहरे थे। वहां पर एक ब्राह्मण ने, ब्राह्मण की सुंदर लड़की का विवाह होने वाला था, जहां बारात रुकी हुई थी। उसके बाद लड़की देवी देश के, देवीदास के साथ विवाह करने के लिए कहती हैं, लेकिन देवीदास अपनी आयु के बराबर में, लेकिन जो देवीदास है अपने आयु के बराबर में बताता और कहता है कि उसकी आयु बहुत कम है। लड़की ने कहा कि जो गति उनकी होगी वही उसकी होगी। उसके बाद देवीदास और उसकी पत्नी दोनों ने भोजन किया। सुबह देवीदास ने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी हुई एक अंगूठी रुमाल दिया और बोला कि उसका मरण और जीवन देखने के लिए एक पुष्प वाटिका बना ले, और यह भी कहा कि जिस समय और जिस दिन उसका प्राणों का अंत होगा वह फूल सूख जाएंगे, और जब यह फिर से हरे हो जाएंगे तो जान लेना कि वह जीवित हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इस प्रकार देवीदास काशी विद्या अध्ययन करने के लिए चला गया। जब कुछ समय बीत गया तो काल से प्रेरित होकर एक सर्प रात के समय उसको डसने के लिए वहां पर आया। किसको डसने के लिए? देवीदास को। उस विषधर के प्रभाव से उसके शयन का स्थान चारों ओर से विष की ज्वाला से विषैला हो गया, परंतु व्रत के प्रभाव से उसको काट नहीं पाया, क्योंकि पहले उसके माता पिता ने बत्तीस पुनर्मासी का व्रत रखा था। इसके बाद स्वयं काल वहां पर आया और उसके शरीर से प्राणों को निकालने की कोशिश करने लगा, जिससे वह बेहोश होकर पृथ्वी पर गिर गया। भगवान की कृपा से उसी समय माता पार्वती के साथ भगवान शंकर जी वहां पर प्रकट हो गए। उसको बेहोश दशा में देखकर माता पार्वती जी ने भगवान शंकर से प्रार्थना करने लगे कि इस बालक की माता पिता ने पहले ही बत्तीस पुनर्मासी का व्रत पूरा किया है और वह उसे प्राणदान दे। इस प्रकार शिव जी उसको प्राणदान देते हैं और इस व्रत के प्रभाव से काल को भी पीछे हटना पड़ा और देवीदास स्वस्थ होकर बैठ गया। उधर उसकी स्त्री उसके काल की अर्थात उसके आने की प्रतीक्षा करने लगी। जब उसने उसने देखा कि उस पुष्प वाटिका में पुष्प सूख भी नहीं रहे हैं तो उसको बहुत हैरानी हुई। लेकिन जब वाटिका हरी भरी हो गई तो वह जान गई कि उसके पति को कुछ नहीं हुआ है। यह देखकर वह बहुत प्रसन्न मन से अपने पति, अपने पिता से कहने लगी कि उसके पति जीवित हैं और वह उन्हें खोजें।
क्योंकि दोस्तों देवीदास जाने से पूर्व अपनी मृत्यु के बारे में अपने पति, अपने पत्नी को बता दिया था। जब सोलवा साल बीत जाने पर देवीदास अपने मामा के साथ काशी से वापस चला गया, उधर उनके ससुर घर में उनको खोजने के लिए जाने वाले ही थे कि वह दोनों मामा भांजा वहां आ गए। उनको आया हुआ देखकर उसके ससुर को बहुत प्रसन्नता हुई और वह प्रसन्नता के साथ उन्हें अपने घर ले गए। उस समय नगर के निवासी भी वहां इकट्ठे हो गए और कन्या ने भी लड़के को पहचान लिया, अर्थात देवीदास को पहचान लिया। कुछ दिन बाद देवीदास अपनी पत्नी और मामा के साथ बहुत से उपहार लेकर के अपनी नगर में चले गए। वह अपने गांव के निकट पहुंच गया तो कई लोगों ने उसको देखकर उसके माता-पिता को पहले ही खबर दे दी कि उनका पुत्र देवीदास अपने पत्नी और मामा के साथ आ रहा है। ऐसा सुनकर उनके माता-पिता बहुत ही खुश हुए थे। पुत्र और पुत्रवधू के आने की खुशी में धनेश्वर ने बहुत बड़ा उत्सव मनाया। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि धनेश्वर बत्तीस पुनर्वासी के प्रभाव से पुत्रवान हुआ। जो व्यक्ति इस व्रत को करते हैं जन्म जन्मांतर के पापों से छुटकारा प्राप्त कर लेते हैं। और भगवान श्री कृष्ण बैशाख पूर्णिमा के महत्व के बारे में कहते हैं कि इस दिन का बहुत अधिक महत्व होता है। इस दिन दान करना शुभ माना जाता है। इस दिन किए गए दान का कई गुना ज्यादा फल प्राप्त होता है। इस पावन दिन अगर व्रत करते हैं तो सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और मृत्यु के बाद वैकुंठ लोक में स्थान मिलता है। बैशाख पूर्णिमा के दिन जो व्रत रखते हैं, भगवान विष्णु की आराधना करता है, उसके सारे दुख समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों आपको इस कथा से क्या शिक्षा मिली आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इस वीडियो में मैं आप लोगों को पुनर्मासिक दिन किए जाने वाले उपाय बता दूं। तो देखिए, पुनर्मासिक दिन आप अपने समर्थ अनुसार उपाय जरूर कीजिए। आप जो है चींटी को शक्कर खिलाइए, मछली है उसे आटे की गोली खिलाइए। अगर आप इतना करने में भी समर्थवान नहीं है तो पुनर्मासिक दिन पीपल वृक्ष पर माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी साक्षात आते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख संपन्नता हमेशा बनी रहे, आपके घर में धन दौलत की कोई कमी न, न हो, तो एक काम जरूर करना। अब जो है पुनर्मासिक दिन पूर्णिमा के दिन पीपल वृक्ष की नीचे शाम के समय में घी का दीपक जरूर जला लेना। जो व्यक्ति पीपल वृक्ष के नीचे में घी का दीपक जलाते हैं, ऐसे व्यक्ति तो स्वयं तरते ही तरते हैं, ऐसे व्यक्ति की पीढ़ी भी तर जाते हैं, ऐसे व्यक्ति के आने वाली पीढ़ी भी तर जाते हैं और जो पितृ जिन्हें मोक्ष नहीं मिला उनके ऐसे पितृ भी तर जाते हैं। आप चाहें तो इस दिन, आप चाहें तो इस दिन जो तुलसी वृक्ष है, तुलसी मैया है, इनके सामने में, इन वृक्ष के पास में आपको घी का दीपक जलाना और सात बार तुलसी मैया का परिक्रमा कीजिए और तुलसी मैया को एक चुनरी भेंट कर दीजिए। वो भी बहुत प्रसन्न होती क्योंकि तुलसी को लक्ष्मी का स्वरूप कहे गए हैं।
दोस्तों, बहुत से लोग पूर्णिमा के दिन भगवान शंकर जी को दूध से स्नान कराते हैं। दोस्तों, अगर आप भी भगवान शंकर जी को दूध से स्नान करने में समर्थवान है, स्नान कराने में समर्थवान है, तो इस दिन भगवान शंकर जी को दूध से स्नान कराइए और उस दूध का छींटा आप अपने पूरे घर में मारे तो आपके घर में अगर अलक्ष्मी है, आपके घर में झगड़े लड़ाई होती है, कला कलेश बने रहती हैं, वो सब समाप्त हो जाएंगे और आपके घर में स्थिर लक्ष्मी का वास होगा। आपके घर के रहने वाले सभी लोग खूब तरक्की करेंगे, प्रगति को प्राप्त होगा। दोस्तों, ये उपाय हालांकि साधारण लगते हैं, लेकिन इनके प्रभाव अति तीव्र होते हैं, अचूक होते हैं। तो आप भी अपने जीवन में परिवर्तन लाने के लिए, स्वयं में परिवर्तन लाने के लिए उपाय जरूर करिए, आपके जीवन में परिवर्तन आएंगे, आप खूब तरक्की करेंगे। तो दोस्तों, यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और इस जानकारी को अपने तक सीमित मत रखने से आगे जरूर शेयर करना। आप ये एक शेयर किसी की जिंदगी को संवार सकते हैं। तो आज की जानकारी बस इतना ही दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।